हेलो फ्रेंड्स, ओम साई राम। आज मैं आपको देखिए इस तरह का आस्तीन घटाना बताऊंगी। आगे के पल्ले में आस्तीन में जब हम लोग घटाते हैं तो एक साथ यहाँ पे जो सिंपल सा घटता है वो पहले छः तीन दो एक करके घटा के फिर ऊपर सारा सादा बीनते हैं। इसमें हमें क्या करना है कि शुरू में कुछ फंदे घटा के उसके बाद ये डिज़ाइन मैंने बनाई है। ये देखिए डिज़ाइन, ये पूरी धारी जाती है ऊपर तक और हर सीधे में एक एक फंदा घटाया जाता है। तो वी शेप का घटाने का तरीका मैं आज शेयर करूंगी आपके साथ। ये पीछे का पार्ट है, ये पीछे का है, इधर आगे का भी बन गया है। ये देखिए मैं आपको आस्तीन में इस तरह का घटाना बता रही हूँ। चलिए फिर हम लोग घटाना सीखते हैं। आस्तीन की लंबाई जितनी भी रखनी हो उतनी पहले बना लीजिए, फिर जहाँ से हम लोग फंदा घटाना शुरू करते हैं वहाँ पे घटाएंगे। तो ये बच्चे का स्वेटर है, इसलिए हमारी ये आस्तीन की लंबाई कंप्लीट हो गई है। अब हम लोग यहाँ पे शुरू में सिर्फ दो फंदे घटाएंगे, एक दो फंदे बीन लिए। पहले फंदे को इसके ऊपर से उतार देंगे, दूसरा फंदा बीनेंगे, इसको भी उतार देंगे। ये हमारे दो फंदे घट गए। एक फंदा और बीनेंगे, यानी दो सीधा हमें रखना है, उनको आगे कर लेंगे, दो उल्टा बीनेंगे, उनको पीछे करेंगे। अब देखिए इन दोनों फंदों का एक फंदा करना है, क्योंकि हमें एक फंदा घटाना है। तो अगर ऐसे घटा देंगे तो अच्छी सी लाइन नहीं बनेगी। अभी मैं आपको दिखाती हूँ जो मैंने घटाया, कितनी प्यारी सी लाइन आई है। इसलिए इन दोनों फंदों को हम पहले पलट लेंगे ऐसे करके। ये देखिए ऐसे भी कर लिया, ऐसे भी कर लिया, और अब इन दोनों को बीन देंगे एक साथ। एक फंदा हमारा घट गया, ठीक। अब सारे फंदे हम सीधा सीधा बुन लेंगे यहाँ तक। जितने फंदे हमारे इधर हैं, यानी दो फंदे हमें घटाने हैं, दो हमें सीधा बीनना है, फिर दो उल्टा बीनना है और इन दोनों का एक करना है। तो कितने फंदे हुए, दो चार छः आठ। आठ फंदों के पहले तक हमको सारे फंदे सीधे सीधे बीन लेने हैं।
<clears throat> बीन लेती हूँ, लास्ट में आऊँगी, फिर आपको बताऊँगी उधर का कैसे घटाया जाएगा। ये सारे फंदे जो बीच के थे हमने सीधे सीधे बीन लिए। अब हमें इन दोनों इधर नहीं सीधा करना फंदा, क्योंकि इधर बीनेंगे तो ये अपने आप सीधा हो जाएगा। दो का एक कर दिया, ऊन आगे करेंगे, दो उल्टा, और इन चारों को सीधा ही बीन लेंगे। अभी पीछे से दो फंदे इसके घट जाएंगे। ये देखिए, उल्टी सिलाई, दो फंदे घटा देंगे। बस सारे फंदे उल्टा उल्टा कंप्लीट कर लेती हूँ सिलाई को। उल्टी सिलाई भी कंप्लीट हो गई। अब फिर सीधी सिलाई से हम दो फंदे सीधे बीनेंगे। अब हमें घटाना नहीं है पहले, फिर उनको आगे करेंगे, दो फंदा उल्टा बीनेंगे, ऊन पीछे करेंगे और इन फंदों को पलट लेंगे। यही फंदे बार बार हमें घटाने हैं। ये घटा लिया और सारे फंदे बीन लेंगे, फिर इधर भी घटाएंगे यहाँ पे। आपको मैं दिखाती हूँ, दूसरे बाजू में हमने बनाया है थोड़ा सा। ये देखिए, फंदे पलटने के लिए जो मैं कह रही हूँ आपसे, वो इसीलिए। ये धारी देखिए बन के कितनी अच्छी सी आई है, देख रहे हैं आप लोग। तो इस तरह की डिज़ाइन बनकर आएगी। ये देखिए, ये देखिए, अब देखिए धारी उभर के आ रही है। तो जब फंदे पलट लेंगे तो ये सीधी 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 सी धारी बनकर आएगी। बीच में दो उल्टा है, इधर दो फंदे हैं, दो उल्टा है, फिर ये दो का एक हुआ है। शुरू से यही पूरा यहाँ तक जाएगा जब तक कि आपकी बाजू की लंबाई पूरी नहीं हो जाएगी। देखिए इधर भी है, तो कितना अच्छा सा ये बनके तैयार हुआ है। ऐसे आप भी बनाएं, इस तरह के फंदे घटाएं, सारे फंदे सारे बन जाएं, फिर मैं आपको गला जोड़ना भी बताऊंगी। Thank you, thank you for watching my video. Thank you.